केरल की श्रम कोर्ट से, लेबर कोर्ट से एक बड़ा फैसला आया है। वहाँ निजी क्षेत्र के सबसे बड़े बैंक एचडीएफसी के एक कर्मचारी ने याचिका दाखिल की और उसमें जो आदेश दिया गया उसमें ये बोला गया कि ग्रेच्युटी का जो कैलकुलेशन है उसमें बेसिक सैलरी के साथ साथ पर्सनल पे को भी शामिल किया जाएगा। दरअसल ग्रेच्युटी एक्ट 1972 में एचआरए और कमीशन और ओवर टाइम को शामिल नहीं किया जाता है, लेकिन अगर कोई ऐसा हेड है जिसके आगे पे लिखा है तो उसको शामिल किया जाए, ऐसा कोर्ट ने बोला है। सर कि क्या पूरा मामला था, क्या कहा कोर्ट ने?
एचडीएफसी बैंक का, के कर्मचारी लेबर कोर्ट गए थे, जो कि केरल का लेबर कोर्ट है, और उनकी ये मांग थी कि ग्रेच्युटी के कैलकुलेशन में जितनी तरीके की की पे का हिस्सा उन्हें मिलता है उसे शामिल किया जाए। आमतौर पर जो ग्रेच्युटी की की गणना होती है उसमें में जितने भी जित, जितने भी रिन्यूमरेशन का एम्प्लॉय को मिलते हैं डियरनेस अलाउंस समेत उन्हें शामिल किया जाता है और उसके आधार पर ग्रेच्युटी की गणना होती है। लेकिन इसमें यदि कंपनी अपने कर्मचारियों को कोई बोनस देती है, प्रोडक्ट बेचने पर किसी तरीके का कमीशन देती है, उनको किसी तरीके का विशेष हाउस रेंट अलाउंस देती है, इसके अलावा उन्हें ओवर टाइम के वेजेस देती है और अन्य तरीके के पर्क्स से अलाउंसेस देती है, इन्हें ग्रेच्युटी की गणना में शामिल नहीं किया जाता, इन्हें आगे रखा बाहर बाहर रखा जाता है। जो जिस विषय पर एचडीएफसी के कर्मचारी ने इस लेबर कोर्ट पहुंचकर अपील की थी, उसमें पर्सनल पे पे की कैटेगरी पूरी तरह से से एक ग्रेच्युटी के मामले में डिफाइन नहीं है और कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है कि अब पूरी पे पर जो भी तनख्वाह का हिस्सा होगा, जो भी चीज़ें तनख्वाह का पार्ट होंगी, उन पर ग्रेच्युटी का कैलकुलेशन होगा। ये फैसला इसलिए काफ़ी बड़ा है कि इसका असर व्यापक रूप से कंपनियों पर पड़ेगा। संभावना इस बात का है कि एचडीएफसी इस कोर्ट इस फैसले के खिलाफ ऊंची अदालत जाएगी और वहाँ जाकर अपील करेगी, लेकिन यहाँ से एक नई बहस शुरू हो रही है ग्रेच्युटी के कंप्यूटेशन को लेकर, ग्रेच्युटी की गणना के को लेकर। ग्रेच्युटी की गणना को लेकर फार्मूला पिछले पिछले कई सालों से से बदला नहीं गया है और ये भी कहा जाता है, तमाम विशेषज्ञ मानते हैं कि कंपनियों ने बहुत सारा हिस्सा रेगुलर पे से बाहर कर दिया और अलाउंसेस के खाते में डाल डाल दिया है और तब ये एक नए तरीके की बहस इसके साथ शुरू हो रही है कि क्या ग्रेच्युटी के कंप्यूटेशन का तरीका बदला जाना चाहिए। इसका इस घटनाक्रम पर हमारी नज़र बनी रहेगी क्योंकि इसका असर कई सारे सारे बड़े वर्ग के, के कर्मचारियों पर पड़ेगा अगर ये फैसला अंततः ऊपरी अदालत से भी लागू हो जाता है।